Hello friends, welcome to Madhav dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, हम लड्डू गोपाल जी की ये बहुत ही सुंदर सी ड्रेस बनाएँगे। और यहाँ पर देखिए जो ड्रेस हमने ये पहनाई हुई है, एक नंबर काना को पहनाई है। वीडियो के एंड में मैं दो नंबर काना को भी आपको पहना करके दिखाऊँगी, तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो इस ड्रेस को आप बना सकते हैं सेम साइज़ में ही, एक नंबर और दो नंबर के लिए। बहुत ही प्यारी और बहुत ही सिंपल है ये ड्रेस और बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं। और देखिए केवल नेट से ही हमने बहुत सुंदर सी ये ड्रेस तैयार की है, तो आप भी एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। तो चलिए इस ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं हमने इसको कैसे बनाया है। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब इस ड्रेस को बनाने के लिए हमें देखिए नेट के इस तरह से चौकोर पीस कट करने हैं और इनका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर देखिए इनकी लंबाई चौड़ाई, यहाँ पर देखिए ये साढ़े पाँच है और यहाँ से देखिए ये पाँच इंच है। तो मैं इसको ऐसे चौकोर करके देखिए बिल्कुल चौकोर हमें रखना है, जो एक्स्ट्रा इधर से है उसको यहाँ पर कट करके निकाल दूँगी, यानी कि पाँच बाई पाँच का हमें ये पीस रखना है। तो इस तरह के हमें कुछ पीसेस रेडी करने हैं। तो देखिए कैसे करेंगे इनको हम, पहले एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे देखिए ट्राई एंगल में, और फिर दोबारा से ट्राई एंगल बनाएँगे। यहाँ से देखिए मिला करके करना है हमें इसको, ऐसे मिलाइए अच्छे से और फिर यहाँ से मिलाइए। देखिए दो एक बार हमने फोल्ड किया इसको, एक बार देखिए ऐसे फोल्ड किया और दोबारा से ऐसे फोल्ड किया, दो बार हमने इसको फोल्ड किया। अब इसको हम तीसरी बार फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब देखिए जो ओपन साइड है वो हमें अपनी तरफ रखनी है और यहाँ से देखिए जितना भी हमारा ये हाफ से, यानी कि यहाँ से हाफ में से ऐसे सिलाई लगाते हुए आएँगे और तिरछी सिलाई हम यहाँ पर लगा देंगे। ये देखिए मैं आपको मार्क लगा के बता देती हूँ। यहाँ से देखिए इसको सिलाई को लेकर आना है ऐसे और यहाँ तक हमें इस सिलाई को लगा लेना है। इस तरह से तिरछी सिलाई हमें यहाँ पर लगानी है। तो मैंने देखिए यहाँ पर ये पीस ऐसे करके रखा हुआ है, मैं आपको दिखाऊंगी। इस तरह से देखिए हमने यहाँ पर ये तिरछी सिलाई लगा ली है और मैंने दूसरे कलर से इसीलिए लगाई है ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए दोनों पीस पे मैंने ऐसी तिरछी सिलाई लगाई हुई है। अब हमें क्या करना है, नीचे से एक्स्ट्रा पीस को कट करना है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से थोड़ा सा बचाते हुए इस तरह से एक्स्ट्रा पीस को मैं कट करके निकाल दूंगी। सारे पीसीस को हमें ऐसे ही करना है। ये देखिए हमने इसको यहाँ पर कट कर दिया तो इस तरह से देखिए ये पत्ती की शेप में हमारे पास आ जाएगा। इस तरह से देखिए कुछ पत्तियां हमें बना करके तैयार करनी है। तो चलिए इनको तैयार कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे आपको कि हमें कैसे करना है। अब यहाँ पर देखिए सारी पत्तियों को हमने रेडी कर लिया है और यहाँ पर मैंने टोटल 20 पत्तियां बनाई है। अब इसके बाद देखिए हमें एक मोटे वाली सुई ले ली है जो कैसमेंट की बोलते हैं जिसको हम, और देखिए इस तरह से एक पतले वाला गोटा लेना है और इसको हम इस निडल के अंदर इस तरह से डाल देंगे। और देखिए डालने के बाद हमें क्या करना है, देखिए हमें पहले एक पत्ती को ऐसे ले लेना है और यहाँ पर देखिए ये पत्ती की ये वाली शेप है तो हम इधर की साइड से इतना पोर्शन देखिए कम से कम आधा इंच का पोर्शन छोड़ेंगे और यहाँ से निडल इसके अंदर ऐसे डाल देंगे।
इस तरह से देखिए हमें डालते जाना है। फिर दूसरी पत्ती लेंगे, इसको भी देखिए ऐसे पकड़ेंगे, ऊपर से आधा इंच का पोर्शन छोड़ करके इसके अंदर डाल देंगे। फिर हम तीसरी पत्ती लेंगे, फिर ऐसे ही देखिए हर एक पत्ती को हमें यहाँ पर इसके अंदर डाल लेना है। अब देखिएगा मैंने इसके अंदर यहाँ पर चार पत्तियों को डाल लिया है तो हम चार चार की कटिंग करेंगे। पाँच पत्ती की भी आप कर सकते हैं, पाँच पत्तियाँ डाल लें और उनको देखिए ऐसे आपस में यहाँ से पकड़ करके ऐसे देखिए इकट्ठा करें। और इकट्ठा करने के बाद जहाँ पर हमने डोरी डाली है, देखिए ये गोटा डाला है, उससे थोड़ा सा पोर्शन ऊपर से छोड़ देंगे और बाकी जो इससे ऊपर का है उसको हमें कट करके ऐसे निकाल देना है। देखिए कुछ इस तरह से ये आएगा। तो इस तरह से सारी पत्तियों को हम इसके अंदर डाल लेंगे और ऊपर से कटिंग कर देंगे। तो चलिए इतना काम कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आगे आपको कि कैसे करना है। अब देखिएगा सारे पीस को हमने इस डोरी के अंदर डाल करके इकट्ठा कर लिया है। अब हमें इनको आपस में सेट करना है। तो देखिए हमें क्या करना है, हम इनको देखिए ऐसे सबसे पहले हम देखिए यहाँ से हमारी जो पहली वाली पत्ती है इसको लेंगे और देखिए हमें यहाँ से इस तरह से नीडल डाल देनी है। देखिए अंदर की साइड से हम देखिए इधर की साइड से डालेंगे इसको ऐसे यहाँ पर, इसमें हमने धागा डाल लिया है और फिर यहाँ पर इसको निकाल देंगे अंदर की साइड ही। फिर हमें लेना है एक मोटे वाला मोती देखिए और इसको लेकर के यहाँ पर इसके अंदर हम ऐसे लगा देंगे। और फिर जो हमारी ये देखिए खुली वाली साइड है पत्ती की, इन दोनों को आपस में देखिए ऐसे पकड़ेंगे। ये देखिए आपको दिखाई देगी जो दो पीस थे हमारे यहाँ पर ही ऐसे, और इसके यहाँ से देखिए इधर से हम इसको बाहर की साइड निकाल देंगे निडल को। तो इस तरह से देखिए हमारा मोती यहाँ पर सेट हो जाएगा। फिर हम दूसरी वाली पत्ती को पकड़ेंगे देखिए, इसके बाद हमारी ये वाली है और जितनी दूरी पर देखिए हमने इसको लगाया है, यहाँ पर सेंटर में लगाया है, वहीं से हम इस निडल को इसके अंदर निकाल लेंगे। ऐसे देखिएगा। और निकालने के बाद फिर हम लेंगे, फिर से पर्ल लेंगे और पर्ल इसके अंदर डाल देंगे और इसको डाल करके फिर हमें देखिए ऐसे ही करना है, इसको दूसरी साइड से पत्ती के यहाँ से बाहर की साइड निकाल देना है। इस तरह से देखिए हमारी जो ये पत्तियाँ बनी हुई है, देखिए आपस में ये जुड़ती जाएँगी और इसके अंदर पर्ल भी सेट होता जाएगा। अब देखिए दो पत्ती हमने यहाँ पर कर ली है, फिर ये तीसरी वाली है, इसमें भी ऐसे ही करना है। यहाँ से हमें निडल को अंदर की साइड डाल लेना है और डालने के बाद इसमें पर्ल डालेंगे। इसके अंदर देखिए अब हमने डाल दिया है ये पर्ल।
और इसको डाल करके अब दूसरी साइड से निडल को बाहर निकाल देंगे। तो इस तरह से हर एक पत्ती के अंदर हमें करते जाना है। पर्ल को ऐसे ही हमें सेट करना है, एक साइड पत्ती की निकालेंगे, फिर पर्ल डाल देंगे, फिर दूसरी साइड से बाहर की साइड निकाल देंगे। तो देखिए पत्तियाँ इस तरह से आपस में जुड़ गई हैं और पर्ल भी सेट हो गया। तो इसी तरह से हम सारी पत्तियों में ऐसे ही कर लेंगे। तो लास्ट तक यहाँ तक कर लेते हैं, फिर उसके बाद दिखाती हूँ मैं आगे आपको कि कैसे करना है। अब देखिएगा फ्रेंड्स, हम लास्ट तक आ गए हैं मोती को लगाते हुए और हमने देखिए सारी पत्तियों को सेट कर लिया है बहुत अच्छे से। और ज़्यादा आप इनको टाइट मत करिए, नहीं तो ये आपस में ऐसे चिपक जाएँगी। थोड़ा सा इनको लूज लूज रखिएगा, जिससे कि हमारा ये प्रॉपर गोल घेरे की शेप ऐसे आ जाए। अब लास्ट में देखिए इसको ज्वाइंट करेंगे तो कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए जैसे हमने लास्ट वाली पत्ती में से इसको निकाल दिया है। अब जहाँ से हमने शुरू किया था वहाँ से देखिए इसको डालेंगे इस तरह से निडल को, इस तरह से देखिए ये ज्वाइंट हो गई है। और फिर उसके बाद हमें इस पर्ल के अंदर से निकाल देना है। देखिए निडल को ऐसे निकालेंगे और फिर यहाँ तक निकाल देंगे, फिर दूसरे पर्ल में से भी निकाल देंगे। दो पर्ल में से हम ऐसे निकाल करके इसको बाहर की साइड देखिए ऐसे लेकर के आ जाएँगे, जिससे कि ये अच्छे से पक्का हो जाएगा और फिर ये खुलने वाला नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए पीछे की साइड ले जा करके हमें यहाँ पर नोट लगा देनी है। देखिए जो पीछे हमारा ये धागा है, इसमें हम इसको ऐसे डालेंगे निडल को और डाल करके हम यहाँ पर नोट लगा देंगे और धागे को हम यहाँ पर कट कर देंगे। इस तरह से देखिए हमें नोट लगानी है, दो तीन बार अच्छे से हमें यहाँ पर नोट लगानी है। अब हम इसके लिए चोली बनाएँगे। तो चोली बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हमने पट्टी को कट कर लिया है और हम यहाँ पर Napy wali choli बनाने जा रहे हैं। तो इसकी चौड़ाई हमने देखिए साढ़े तीन इंच ली है और लंबाई ली है यहाँ पर हमने नौ इंच। अब इस पट्टी को एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, फिर एक बार फिर से फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। और सिलाई लगा करके जो ये बारीक गोटा हमने अंदर डाला हुआ है, इस बारीक गोटे को भी हम इसके ऊपर यहाँ पर सिल देंगे। अब इस पट्टी को देखिए हमें यहाँ से ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है और सिलाई लगा करके फिर ये गोटा इसके ऊपर यहाँ पर रख करके इस तरह से सिल देना। तो देखिए ये हमारी इस तरह से चोली बन करके तैयार हो जाएगी। अब ये चोली और ड्रेस बन करके देखिएगा फ्रेंड्स बिल्कुल कंप्लीट हो गई है। और यहाँ पर मैं देखिए दो नंबर कान्हा को ये ड्रेस पहना रही हूँ। गले में से इस तरह से देखिए हमने चोली को डाल दिया है और नीचे से लेकर आएँगे तो देखिए इस तरह से ये Napy का लुक आ जाएगा। अब इसको फ्रंट में ले जाकर हम आगे की साइड ऐसे ले जाएँगे और इसको देखिए बाँध देंगे। तो देखिए कितनी सुंदर आप इसको खाली ऐसे भी पहना सकते हैं, जैसे कि गर्मी बहुत ज्यादा है तो आप अगर ड्रेस ना पहनाना चाहें तो खाली चोली भी आप ऐसे पहना सकते हैं, इससे पूरा कवर हो जाएगा। आपको ना Napy पहनाने की जरूरत पड़ेगी और ना अलग से ड्रेस, ये एक ड्रेस का ही काम करेगी। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम इसको डालेंगे, जो हमने ये ड्रेस बनाई है इसको देखिए ओपन छोड़ा हुआ है हमने यहाँ से, तो यहाँ से कान्हा जी को देखिए इस तरह से पहना देंगे। और फिर इसमें जो हमारी ये डोरी है जो हमने देखिए इसके अंदर लगाई हुई है, इसको आगे ले जा करके ऐसे क्रॉस करेंगे, पीछे की साइड लेकर जाएँगे इसको यहाँ से देखिए, इस तरह से पीछे ले जाएँगे। चाहे तो आप इसको आगे भी बाँध सकते हैं और पीछे ले जा करके हम इसको यहाँ पर बाँध देंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, फाइनली हमारी ड्रेस ये कान्हा जी ने पहन ली और बहुत ही सुंदर आज की ड्रेस बन करके रेडी हुई है। आपको कैसी लगी फ्रेंड्स ये ड्रेस? अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साथ में बेल आइकन भी प्रेस किया करें, उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि मैं जो जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचेगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।